दोस्तों नमस्ते, मैं हूं आपका दोस्त भगवती प्रसाद पुरोहित एडवोकेट और आज के वीडियो में हम समझने वाले हैं कि भूलकर भी शामिल जमीन का diversion नहीं करवाएं, अगर diversion करवा लिया तो क्या-क्या परेशानियां होगी। तो देखिए दोस्तों, इसके लिए सबसे पहले हमें यह समझना होगा कि diversion किसे कहा जाता है। तो इसके लिए हम यह समझेंगे कि जमीन के कितने प्रकार होते हैं। ठीक है, तो जमीन जो रहती है वह तीन प्रकार की होती है। पहला प्रकार जो होता है वो होता है कृषि भूमि। ठीक है, पहला प्रकार होता है कृषि भूमि। ठीक है, दूसरा होता है आवासीय भूमि। ठीक है, दूसरा होता है आवासीय भूमि। तीसरा होता है व्यावसायिक। ठीक है, व्यावसायिक भूमि। ठीक है, व्यावसायिक भूमि। ठीक है, तो ये तीन प्रकार होते हैं। ठीक है, अब हम मान लेते हैं कि जैसे यह एक खेत है। ठीक है, ये खेत है और इसका खसरा नंबर जो है वह सौ है और इसका जो एरिया है वह है चार बीघा और ये खेत जो है यह क, ख, ग और घ, ठीक है, इन लोगों के नाम पर यह जमीन है, इन चार लोगों के नाम पर है। यह आपस में भाई भाई भी हो सकते हैं, काका भतीजा भी हो सकते हैं, या फिर दादा पोता भी हो सकते हैं, पिता पुत्र भी हो सकते हैं, या भाई बहन भी हो सकते हैं, या अन्य सहकृषक भी हो सकते हैं। ठीक है, अगर इन लोगों के द्वारा ये चारों लोग जो है इनके द्वारा इस चार बीघा जमीन जो है इसका अगर diversion करवा लिया जाता है, क्या किया जाता है, diversion. ठीक है, अगर इसका diversion करवा लिया जाता है तो ऐसी स्थिति में इन चारों लोगों को कौन-कौन सी परेशानियां होगी। ठीक है, तो पहले हम ये समझेंगे कि diversion किसे कहा जाता है। तो देखिए, diversion किसे कहा जाता है उसको हम ऐसे समझेंगे कि जैसे मान लेते हैं कि यह कृषि भूमि, तो कृषि भूमि का मतलब तो आप समझते हैं जो जमीन जो है जिस पर खेती की जा रही है, जिस पर फसल उगाई जा रही है और जो शासकीय दस्तावेजों में कृषि भूमि के रूप में दर्ज है, अर्थात जिस पर खेती करने के उपयोग से उस जमीन का उपयोग जो है किसान के द्वारा किया जा रहा है। ठीक है, तो उसको कृषि भूमि कहा जाएगा। ठीक है, तो यह कृषि भूमि कहा जाएगा। दूसरा रहता है आवासीय। ठीक है, आवासीय भूमि। तो आवासीय का मतलब क्या होता है, तो देखिए अगर किसी जमीन को, अगर वह कृषि भूमि है, ठीक है, और उसका किसी व्यक्ति के द्वारा, ठीक है, इन लोगों के द्वारा, इन चारों के द्वारा अगर इस जमीन का diversion करवा लिया जाता है, क्या किया जाता है, diversion करवा लिया जाता है। diversion का मतलब होता है कि इस जमीन पर ये लोग जो है अब खेती नहीं करेंगे और इसको आवासीय रूप में ये लोग उपयोग करेंगे। तो आवासीय का मतलब होता है रहने के लिए। ठीक है, आवासीय मतलब रहने के लिए इसका उपयोग करेंगे, इस पर मकान बनाएंगे या फिर किसी भी प्रकार, प्रकार से कोई भवन बनाएंगे, कोई बंगला बनाएंगे और इस जमीन का जो उपयोग जो है ये क्या करेंगे, आवासीय रूप में करेंगे। ठीक है, तो इसके लिए इनको क्या करवाना पड़ेगा, diversion करवाना पड़ेगा। ठीक है, या फिर व्यावसायिक भूमि। तो व्यावसायिक भूमि किसे कहा जाता है, अगर ये जमीन जो है इन चार लोगों के नाम पर है और ये चारों लोग जो है इस जमीन पर किसी प्रकार का कोई वेयर हाउस बनाना चाहते हैं, कोई दुकान बनाना चाहते हैं, या फिर इस प्रकार का कोई निर्माण करना चाहते हैं जिसका उपयोग ये व्यावसायिक रूप से कर सकते हैं, ठीक है। तो ऐसी स्थिति में भी इन लोगों को इस जमीन का diversion करवाना पड़ेगा, ठीक है। अब ऐसी स्थिति में अगर शामिल रूप से इन लोगों ने इस जमीन का जो है diversion करवा लिया तो ऐसी स्थिति में इनको कौन सी परेशानियों का सामना करना पड़ेगा, ठीक है। तो देखिए, अगर ये लोग जो है शामिल रूप से इस जमीन का diversion करवा लेते हैं, इस खसरा नंबर सौ का diversion करवा लेते हैं, इस पूरी चार बीघा जमीन का diversion करवा लेते हैं, तो ऐसी स्थिति में ये लोग जो है इस जमीन का बंटवारा जो है तहसीलदार के माध्यम से नहीं करवा सकते। क्या नहीं कर सकते? तहसीलदार के माध्यम से इस जमीन का फिर बंटवारा नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि मध्य प्रदेश भू राजस्व संहिता की धारा एक सौ अठहत्तर जो है उसमें इस प्रकार के प्रावधान दिए गए कि अगर कोई भूमि स्वामी जो है कृषि भूमि जो है उस कृषि भूमि के कोई भूमि स्वामी जो है वे अगर उस भूमि का बंटवारा करवाना चाहते हैं तो ऐसी स्थिति में उस भूमि का बंटवारा किए जाने हेतु मध्य प्रदेश भू राजस्व संहिता की धारा एक सौ अठहत्तर के तहत तहसीलदार के समक्ष आवेदन पत्र प्रस्तुत किया जा सकता है, ठीक है। लेकिन अगर वो भूमि जो है वह कृषि भूमि नहीं रही है, अर्थात उसका अगर diversion हो चुका है, वह या तो आवासीय भूमि हो चुकी है या व्यावसायिक भूमि हो चुकी है, तो ऐसी स्थिति में उस जमीन का बंटवारा करने का अधिकार जो है वह तहसीलदार का समाप्त हो जाता है। तो ऐसी स्थिति में उस जमीन का बंटवारा कहाँ से होगा, ठीक है। तो देखिए, उस जमीन का बंटवारा जो है उसके लिए फिर इन लोगों को सिविल न्यायालय में सिविल सूट लगाना पड़ेगा, ठीक है। या तो इनमें से कोई भी एक व्यक्ति जो है वह सिविल सूट फाइल कर सकता है। क्यों कर सकता है कि अगर मान लेते हैं कि यह घ व्यक्ति जो है यह चाहता है कि इसमें से इस व्यक्ति का हिस्सा जो है वह अलग हो जाए, लेकिन यह क ख और ग जो है ये नहीं चाहते हैं कि इसमें से इस व्यक्ति का हिस्सा अलग हो, ठीक है। और ये जमीन जो है ये डाइवर्टेड जमीन है, अर्थात इसका diversion हो चुका है। तो ऐसी स्थिति में ये घ जो है यह इन क ख और ग जो है इनके खिलाफ जो है सिविल न्यायालय में सिविल सूट अर्थात सिविल दावा पेश कर सकता है और वहां पर इन क ख और ग जो है इनको प्रतिवादी बना सकता है। फिर सिविल न्यायालय के द्वारा इस जमीन का जो है बंटवारा जो है इसका पार्टीशन जो है वह किया जाएगा। किसके माध्यम से? सिविल न्यायालय के माध्यम से, ठीक है। और इस जमीन का बंटवारा जो है वह तहसीलदार के माध्यम से नहीं हो सकता है। जब सिविल न्यायालय के माध्यम से इस जमीन का बंटवारा हो जाएगा, इस प्रकार का निर्णय और जयपत्र पारित हो जाएगा, अर्थात इस प्रकार का जो फैसला हो जाएगा, तो उस फैसले के आधार पर फिर राजस्व विभाग में उस फैसले के आधार पर अमल करवाया जा सकता है। तो इसलिए अगर किसी भी जमीन का अगर आप diversion करवाते हैं, अगर वो जमीन जो शामिल है तो शामिल जमीन का आप, आप अगर diversion करवाते हैं और ऐसी स्थिति में आपके अगर जो सहकृषक जो है जैसे क ख और ग जो है इस प्रकार के सहकृषक जो है वे अगर मना कर देते हैं उसका बंटवारा कराने के लिए, तो ऐसी स्थिति में आप तहसीलदार के माध्यम से उसका बंटवारा नहीं करवा सकते और नहीं उस जमीन का अगर आप सभी सहमति से भी बंटवारा करवाना चाहते हैं तो तहसीलदार के माध्यम से आप बंटवारा नहीं करवा सकते हैं। तो उसके बंटवारे के लिए आपको सिविल न्यायालय में कार्रवाई करनी पड़ेगी और सिविल न्यायालय की प्रक्रिया तो आप समझते हैं कि सिविल न्यायालय में कई वर्ष भी आपको लग सकते हैं। तो इसलिए आप भूल कर भी अगर जमीन जो है वह शामिल है और आपको अगर ऐसा लगता है कि इसमें से कोई संरक्षक जो है वह भविष्य में बंटवारा नहीं करवाएगा और आपका सहयोग नहीं करेगा, तो ऐसी स्थिति में आपको शामिल जमीन का कभी भी भूलकर diversion नहीं करवाना चाहिए। तो मैं विश्वास रखता हूं कि आज का वीडियो आपको अच्छा लगा हो, अच्छा लगा हो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अधिक से अधिक लोगों को शेयर कर दीजिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।